मनिहारी में लॉकडाउन के दोरान सरकार के गाइडलाइन्स का उलंगन करते हुए चार दुकानों को मनिहारी SDM आशुतोष द्रवेदी, सीयो राजेश रंजन और थाना प्रभारी रंजन कुमार ने मनिहारी बाजार में खुले हुए रंगे हाथो पकड़ लिया जिसे प्र SDM आशुतोष द्रवेदी ने बताया कि सरकार के गाइडलाइन्स के अनुसार अनिवारी चीजों की दुकानों को छोड़कर अन्य दुकानों को सब्ताह में चार दिन ही खुलना तै किया गया है अन्य तीन दिन दुकान बंद रहेंगी लेकिन जिन दुकानों को बंद रहन की गई और चार खुली दुकानों को प्रशासन ने सील कर दिया इसी के साथ SDM ने ज्वनता से अपील करते हुए कहा कि सरकार ने लॉकडॉन में छूट जरूर दी है लेकिन खत्रा अभी चला नहीं है इसलिए लोगों को अनिवारे रूप से मास्क लगाना चाहिए और सामाजिक दूरी का भी पालन करना जरूरी है अज जो पंदरा तारीक को नए गाइडलाइन्स जारी किये हैं उनके अनुपालन ना करने के कारण चार दुकानों को मनिहारी भाजार में सील किया गया है उसमें दिश्टर करें कि जो भी दुकाने अवश्यक चीजों से संबंधित नहीं मतलब खाने पिने की दुकाने फल, सबजी, दूद, डेरी के सामान उसके अलावा कृशी, उपकरन और बीज और फर्टिलाइजर ये दुकाने रोज खुलनी हैं, उसके अलावा सभी दुकाने सब्ता में तीन दिन बंध रहेंगी और चार दिन खुलेंगी, मतलब मंगलवार, प्रिहस्पतिवार और शनिवार के दुकाने बंध रहेंगी उन गाइड लाइन्स के उलंगन के करण आज जहांस की गई थी दल के दौरा मन्यारी बाजार में और चार दुकानों को सील करके जो प्रावधान हैं उनके तहट फाई यार और अगरितर कारवाई की जा रहे हैं आम जनता से में ही अपील करना चाहेंगे कि भले ही कुछ छूट दी जा रही है कोरोना को लेकर की गाइड लाइन्स में लेकिन इसका मतलब ये कताई न लें कि अभी बीमारी खतम हो गई है ये महामारी अभी भी है इसका खत्रा भी भी बरकरार है जो भी गाइड लाइन्स उनका पालन करें साथी साथ मास्क और सोशल डिस्टेंसिंग का विशेज ध्यान रखें और जो लोग इसके योग्ये हैं वो लोग टीका करन अवश्य करवाई है नीज लाइब डेस कचिहार